Hello students, welcome back to my hub classes channel. तो डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे हम यमक अलंकार की परिभाषा व उदाहरण, जो बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले ब्लैक पेन से हेडिंग डालेंगे परिभाषा। अब परिभाषा है, जहां एक ही शब्द की आवृत्ति बार बार हो परंतु हर बार अर्थ अलग अलग हो, वहां यमक अलंकार होता है। तो स्टूडेंट्स, परिभाषा में लिखा है, जहां एक ही शब्द की आवृत्ति बार बार हो, आवृत्ति मानी आना, यानी जहां एक ही शब्द बार बार आए परंतु हर बार अर्थ अलग अलग हो, वहां यमक अलंकार होता है। यानी जहां एक ही शब्द बार बार आए और हर बार उसका अर्थ अलग अलग निकले, वहां पर यमक अलंकार होता है। तो स्टूडेंट्स, उदाहरण से समझेंगे। इसका पहला उदाहरण है, सबकी बेगम बेगम है। तो देखिए, इसमें बेगम बेगम शब्द दो बार आया है, यानी एक ही शब्द की दो बार आवृत्ति हुई है, लेकिन दोनों ही बार अर्थ अलग अलग है। एक बेगम का अर्थ है पत्नी और दूसरी बेगम का अर्थ है बिना गम के या बिना परेशानी के, यानी सबकी पत्नी बिना गम के हैं, ऐसा कभी नहीं कहा है। देखिए दूसरा उदाहरण है, कनक कनक से सौ गुनी मादकता अधिकाय। तो देखिए इस पंक्ति में कनक कनक शब्द की दो बार आवृत्ति हुई है, शब्द तो एक है परंतु दोनों जगह अर्थ अलग अलग हैं। एक कनक का अर्थ है धतूरा और दूसरे कनक का अर्थ है सोना। तो देखिए यहाँ पर एक कनक का अर्थ है धतूरा, यानी धतूरे को खाकर बोरा जाता है, और दूसरे कनक का अर्थ है सोना, यानी आभूषण वाला सोना, यानी सोने को पाकर बोरा जाता है। इस प्रकार से कहा गया है कि एक कनक दूसरे कनक से सौ गुनी मादकता अधिका, यानी अधिक मादक पदार्थ है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस प्रकार से परिभाषा में लिखा है कि जहां एक ही शब्द की आवृत्ति बार बार हो परंतु हर बार अर्थ अलग अलग निकले, वहां पर यमक अलंकार होता है। तो स्टूडेंट्स देखिए, दोनों ही उदाहरण बहुत आसान है, सबकी बेगम बेगम है और दूसरा है कनक कनक से सौ गुनी मादकता आदि। दोनों ही उदाहरण बहुत आसान है, यदि बोर्ड एग्जाम में आता है तो आप एक उदाहरण इसमें से लिख सकते हैं। स्टूडेंट्स, इस प्रकार से यमक अलंकार की परिभाषा व उदाहरण कंप्लीट हो गए हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।